बिहार में कटिहार के रोजीतपूर महले में रहने वाले मुस्लिम परिवारों को रोश्णी के पर्व दिवाली का बेसब प्रिस इंतिजार रहता है। बढ़ जाती है। ऐसे में उनकी कमाई में भी इजाफा होता है। हमारे घर में रोश्णी का सीधा असर इन परिवारों पर नज़र आता है। आम दिनों में सामान कमाई के बीच दिवाईली से लेकर छठ में रोईंग के इन पलीतों की यानि बाती की मांग काफी बढ़ जाती है जिससे इन लोगों के रोजगार में भी जाफा होता है। कटिहार के रोजूदपूर पलीता टोला के नाम से मशूर इस महले के मुहमद मुस्लिम, समीना, मुहमद फारुग, आकीजा खातून, मुहमद सोहेल, मुहमद शाहिद समेथ कई लोग इस काम में लगे हैं। दिये का पलीता बनाने का काम कर रहे इन लोगों का कहना है कि बीपावली के समय इनकी डिमांड बढ़ने से पूरा परिवारिस काम में लग जाता है। बिहार के लावा बंगाल के बाजारों में भी भेजते हैं। अलांके इन लोगों ने ये भी कहा कि अगर सरकार थोड़ी मदद कर दे तो खुद का रोजगार शुरू कर वहतर मुनाफ़ा भी कमाया जा सकता है। यह दिपावली में काम आता है। दिपावली में क्या करते हैं। दिपावली में क्या करते हैं। तो घर के ही लोग मिल करते हैं। बनाते हैं। बेचने कुन जाता है। हमें लोग जाते हैं बेचनेक लिए। पैसा ठीक जाते हैं। पैसा ठीक ठाक मील जाता दे था went up To is that how your health is owned up? नहीं नहीं कभी हैं… उनन नहीं कभी ना लिया हैं। अगर फाफ बराई सकते हैं। पैसा पुहीं रहे गा यहा, लिए तो बनाते हैं। करोबार कि साल में का प से साल के अपना ने क्रोया अपना पनी आ करको सला कर करके देते हैं तो तो कहां तक मल जाता है कहां तो आदेका माला हो बलती बेचना जेहां बेजना हो बीचन करके जेतें फिर फिर बैजार में वह बाइटा ने सर्क वह सुट सोना किो यह बीच रचन करके तो आप लोग से होल्चलर आके ले जाता है कि ने पहुचाते है सर कितना घर करता है इस महला में कि यह लगवक सघर करता है इस महला में कटिहार से नबीटी ओम्लाइन के लिए मुहम्मद असदुर रह्मान की रिपोर्ट